Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं ज़िंदगी की दूसरी इनिंग। यूएस के अंदर जो यूएस गवर्नमेंट की इस टाइम जो सबसे बड़ी प्रायोरिटी है वो ये है कि ठीक है, एक तरफ उन्होंने बाइनेंस को और कॉइनबेस के ऊपर और बाकी जो एक्सचेंजेस हैं उस पर क्रैकडाउन किया। अब वो ये नहीं चाहते कि वहाँ से जो फंड्स हैं वो ऑफशोर जाएं, मतलब यूएस से निकलें। और यूएस ये भी नहीं चाहेगा कि उनके जो फंड्स हैं जो वहाँ से कॉइनबेस और बाइनेंस का जब वो रास्ता बंद कर रहे हैं एक्सचेंजेस का, तो जो लोग क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि वो कहीं और बाहर चले जाएं। तो इसके लिए बहुत स्मार्टली वो क्या कर रहे हैं कि बैकडोर से कुछ ऐसा सिस्टम बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को ऑल्टरनेटिव मिले एक्सचेंज का, कि लोग जनरली एक्सचेंज के ऊपर जाके इन्वेस्ट करते हैं तो उनको एक्सचेंज पे ना जाना पड़े, उनको कुछ ऑल्टरनेटिव दिया जाए। और उसी की प्लानिंग का पार्ट दिखता है ब्लैकरॉक। ब्लैकरॉक का जो ETF है ये पहले क्यों नहीं आया, ये बाद में क्यों नहीं आया, ये अभी क्यों आया, ये इसकी टाइमिंग अभी क्यों है। और ब्लैकरॉक जैसी जो ETF जिसका ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि उसने 575 ETF apply किए और एक ही रिजेक्ट हुआ है, तो हाईली ये चांसेस हैं कि उन्होंने पूरी वर्किंग करी है। कहीं ना कहीं यूएस गवर्नमेंट का उनको ग्रीन सिग्नल पहले से ही है, इसीलिए उन्होंने ये टाइम चूज़ किया कि चलो अभी अप्लाई कर देते हैं। और यूएस गवर्नमेंट का इसमें ये फ़ायदा है कि जो फंड्स हैं वो ऑफशोर नहीं जाएंगे, यूएस से नहीं निकलेंगे, लोगों को एक एक्सचेंज की जगह एक ऑल्टरनेटिव मिल जाएगा और लोग क्या करेंगे, ETF के अंदर इन्वेस्ट कर देंगे बिटकॉइन का जो ETF है। अब बिटकॉइन का ETF का इशू ये है कि ETF एक डिजिटल, एक पेपर फॉर्म में एक डॉक्यूमेंट होता है जिसकी बैकिंग, मतलब एक डेरिवेटिव प्रोडक्ट होता है। इसको आप ये समझ लीजिए कि एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट है आपके हाथ में, एक्चुअल में बिटकॉइन नहीं है। मतलब इसको ये समझ लीजिए कि जैसे वो गोल्ड ETF में आपके हाथ में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक डिजिटल कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक डिजिटल टोकन है आपके पास। लेकिन मैं कहूँ कि क्या आपके पास फिजिकल पोजीशन है गोल्ड का? नहीं। आपके उस डिजिटल टोकन की वैल्यू सिर्फ वो है कि जो पीछे गोल्ड की वैल्यू है वो उससे वो बैक्ड होता है। सिमिलरली bitcoinetf भी आपकी जो वैल्यू है वो बैक्ड होगी बिटकॉइन से, ठीक है। तो लोगों को क्या है कि वहां पे यूएस के अंदर वो ऑल्टरनेटिव देने की कोशिश की जा रही है ब्लैकरॉक के थ्रू। अब BlackRock 10 trillion US dollar का फंड है। अब ब्लैकरॉक के जैसे ये करने से क्या हुआ कि फिडेलिटी जो कंपटीशन में है, वैनगार्ड है, जेपी मॉर्गन है, अभी फिडेलिटी का ये सुनने में आ रहा है कि वो ग्रे स्केल को बाय करने की कोशिश कर रहे हैं। ये अभी रूमर्ड है, ये खबर पक्की नहीं है, लेकिन सुनने में ही आया है कि ग्रे स्केल को फिडेलिटी बाय कर सकता है ताकि उनको ब्लैकरॉक को वो कम्पीट कर सके। अब अगर जो टॉप 10 एसेट मैनेजर फंड्स हैं जो यूएस के अंदर, जैसे कि ब्लैकरॉक है तो वैसे फिडेलिटी है, वैनगार्ड है, गोल्डमैन सैक है, जेपी मॉर्गन है, ऐसे करके उनके 10 हैं। तो जो टॉप 10 जो फंड्स हैं उनके जो टोटल एसेट वो देखते हैं वो 40 ट्रिलियन यूएस डॉलर के देखते हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि इन सब के अंदर होड़ मच जाएगी, क्योंकि जैसे ही ब्लैकरॉक का ETF approve होगा, बैक टू बैक सारी के सारे फंड्स हैं वो भी अप्लाई करेंगे।
और जैसे ही अप्लाई करेंगे पूरी दुनिया के जो बड़े बड़े जो बैंक्स हैं वो भी अप्लाई करेंगे। आज ही हमने एक खबर देखी कि जो डॉयशे बैंक है उसने जर्मनी के अंदर क्रिप्टो कस्टोडियन लाइसेंस के लिए अप्लाई कर दिया है। अचानक क्या हो गया? सो ये बड़े बड़े जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं ये ऑलरेडी इनको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की सपोर्ट है, बैकिंग है कि यार तुम एक्सचेंजेस का ऑल्टरनेटिव बनो। इससे दो फायदे होंगे, एक तुम्हें तो रेवेन्यू मिलेगा ही मिलेगा, राइट, इतनी बड़ा जो फंड तुम्हारी तरफ मूव करेगा। दूसरा, गवर्नमेंट बेहतर तरीके से कंट्रोल कर पाएगी बिटकॉइन को। उसकी वजह यह है कि लोगों के पास एक्चुअल बिटकॉइन नहीं होगा, लोगों के पास एक पेपर फॉर्म में, डिजिटल फॉर्म में बिटकॉइन होगा या डिजिटल फॉर्म में क्रिप्टो होगा। जैसे आज गोल्ड का एक डिजिटल फॉर्म है, लोग उसी में खुश रहेंगे। नीचे बिटकॉइन की जो बैकिंग है वो उसकी बैकिंग को बस लोगों को बताया जाएगा, बट एक्चुअल में बिटकॉइन को लोग होल्ड नहीं करेंगे, ठीक है। और ये एक दिखता है। और प्लस कहीं ना कहीं जब डिजिटल फॉर्म में, जब आप पेपर फॉर्म में किसी एसेट को कर देते हो तो उसके अंदर जो बड़े बड़े बैंक्स हैं वो प्राइस मैनिपुलेशन बहुत करते हैं, जैसे लॉन्ग और शॉर्ट की गेम खेलते हैं। जैसे मैं एग्जांपल दूं, गोल्ड का प्राइस बढ़ने लगता है तो जेपी मॉर्गन जैसे जो बड़े बैंक्स हैं वो क्या करते हैं, उसको कंट्रोल करने के लिए शॉर्ट कर देते हैं। जब वो जेपी मॉर्गन इतना बड़ा जब शॉर्ट करता है तो डेफिनेटली मार्केट के अंदर वो प्राइस करेक्शन हो जाता है, राइट। सो इसीलिए रेंज बाउंड हो जाती है कोई एसेट का जो प्राइस है, बहुत हल्के हल्के वो ग्रो करता है, राइट। तो जैसे गोल्ड का हल हुआ वैसे ही वो बिटकॉइन को भी, प्राइसिंग को भी कंट्रोल करना चाहते हैं। इससे क्या होगा, लोगों का एक इंटरेस्ट जो है, जैसे गोल्ड को कहते हैं ना यार बहुत स्लो रिटर्न देता है, उससे ज़्यादा तो इक्विटीज देती है, तो गोल्ड से लोगों का पैसा इक्विटी में जाता है, गोल्ड को छोड़ देते हैं और लोग इक्विटी में इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं। तो सिमिलरली बिटकॉइन को भी एक रेंज बाउंड करके, पेपर फॉर्म में कन्वर्ट करके, उसको एक रेंज बाउंड करके फिर जो इंटरेस्ट है वापस से वो इक्विटीज और स्टॉक मार्केट में करवाने का इरादा है। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है और बिलीफ है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक दौर से गुजर रहे हैं। देखने वाली बात है कि ब्लैकरॉक का ETF approve होता है या नहीं होता है। आपको क्या लगता है, आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और डिटेल में समझने के लिए इस वीडियो के कि ब्लैकरॉक का क्या इम्पैक्ट है, अमेरिका की क्या सोच है, वो इस वीडियो के आगे मैं एक वीडियो जो हमने अभी Web3 की दुनिया में किया था उसको मैं अटैच कर रहा हूँ ताकि आपकी और एक डिटेल अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाए। तो आगे या आप इससे आगे का जो वीडियो है उसको ज़रूर देखिएगा। और ब्लैकरॉक की जो यूएस की असली सोच क्या है, किस तरीके से यूएस अप्रोच करता है, उसको समझने के लिए आगे ये जो वीडियो अब शुरू होगा, जो हमने Web3 की दुनिया से क्लिप उठा के इसमें ऐड कर रहे हैं, उसको आप ज़रूर देखिएगा, आपको पूरा पर्सपेक्टिव समझने को मिल जाएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में एक नई सोच के साथ। प्लीज़ कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है, और इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा जो आगे अब शुरू होने वाला है। चलिए ठीक है, thank you.
अब ये थोड़ा डीपर कंसेप्ट्स हैं। देखिए ये ना जो गवर्नमेंट है यूएस की, वो ये चाहती है कि पहले ये देखिए कि टाइमिंग क्यों है, ये अभी क्यों आ रहा है प्रोडक्ट, blackrock etf इतना कॉन्फिडेंट क्यों है। एक तो blackrock etf का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो बहुत सॉलिड है। उन्होंने आज तक अपनी पूरे जीवन काल में ब्लैकरॉक की हिस्ट्री में 575 ETF applications दी, सिर्फ एक रिजेक्ट हुई। मतलब 574 बार उनकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट करने का किसी में दम नहीं है। क्लियर हो गया क्यों दम नहीं है, अब ये समझिए। 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर का फंड है, इंडिया की इकोनॉमी का 4 गुना, मतलब सपोज इंडिया की जीडीपी जो है ना उसका 4 गुना, 4 गुना जीडीपी के बराबर का उसका फंड अकेला है। जब ब्लैकरॉक ये बोलता है ना कि मैं इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा हूँ या इस देश में इन्वेस्ट कर रहा हूँ या इस इंडस्ट्री में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, भाई उस देश की, उस इंडस्ट्री की, उस कंपनी की काया पलट जाती है, क्योंकि यार इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट आता है जब उसकी तरफ से। यूएस क्या करता है कि जिस कंट्री को उसको दबाना होता है वहां से ब्लैकरॉक को बोलता है इधर से हट जाओ, और जिस कंट्री को उसने उठाना होता है कहता है ब्लैकरॉक को कोई वहां इन्वेस्ट कर दो। और नए नए नैरेटिव्स, मैं आपको एक और चीज बताता हूँ, आपने सुना होगा पीछे ईएसजी कंप्लायंट कंपनीज के अंदर ब्लैकरॉक की इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, आपने सुना होगा। जो ईएसजी कंप्लायंट नहीं होगा उसके अंदर ब्लैकरॉक पैसा नहीं डालेगा, जो ईएसजी कंप्लायंट होगा उसके अंदर ब्लैकरॉक पैसा डालेगा। ये एक तरीका क्या होता है, ये एक तरीका होता है जब ईएसजी कंप्लायंट करने के लिए कंपनीज चलती हैं। जैसे सपोज करो, मैं एक एग्जांपल देता हूँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसके बाद आपके होश उड़ जाएंगे। आप ये सोचते हो Kashif भाई ना ऐसी बातें क्यों करते हैं, बट फैक्ट यही है, आपको ना पर्दे के पीछे की कहानी नहीं पता। देखो, जैसे ही अमेरिका को थ्रेट फील होता है कि इंडिया और चाइना से जो कंपनीज हैं ये हमारी कंपनीज को टफ कंपटीशन दे रही है, फाइट दे रही है, हम इनके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स को मीट नहीं कर पा रहे, हम कंपीट नहीं कर पा रहे, तो ये कहती है ऐसा करो ईएसजी रूल निकाल दो। ईएसजी रूल निकालने से क्या होगा, इन कंपनीज की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगी क्योंकि ईएसजी कंप्लायंस महंगी होती है, ठीक है। और ब्लैकरॉक को बोल देंगे कि तुम सिर्फ ईएसजी कंप्लायंट कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करना। तो ब्लैकरॉक एक डिक्टेट निकाल देगा कि मैं सिर्फ ईएसजी कंप्लायंट कंपनीज में जाऊंगा। तो जैसे ये कंपनीज बेचारी अपने आपको ईएसजी कंप्लायंट करने के लिए चलती है, इनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है। जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है तो इनकी जो मार्केट के अंदर ये एक्सपोर्ट कर रहे थे वो कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग नहीं रहती। और उधर अमेरिका क्या है, शुरू से उसने रूल्स पता थे कि मैं बाद में निकालूंगा, डे वन से ईएसजी कंप्लायंस लेके चल रहा था। जब ये रातों रात इनको करना पड़ता है तो ये अपने प्रोडक्ट को वहां कंपीट नहीं कर पाते, ब्लैकरॉक वहां से फंड निकाल लेता है। ये गेम को समझना बहुत जरूरी है, आपको ये पर्दे के पीछे कहानियां कोई नहीं बताएगा।
तो ब्लैक रॉक क्या करता है कि उसकी वो एक तरीके से अमेरिका की ही एक एक्सटेंडेड हैंड है, एक मिनिस्ट्री समझ लो आप, ठीक है। ब्लैक रॉक ये भी चाहता है कि जितने भी एक्सचेंजेस हैं वो सरवाइव ना करें यूएस में, लोग एक्सचेंजेस की जगह ईटीएफ से इन्वेस्टमेंट करें बिटकॉइन के अंदर। एक्सचेंजेस से करेंगे तो एक्सचेंजेस से वो विड्रॉ करेंगे, हार्डवेयर वॉलेट्स में डालेंगे, उसके ऊपर कंट्रोल नहीं रहेगा यूएस गवर्नमेंट का। ईटीएफ से करेंगे तो पेपर खरीद रहे हैं, बिटकॉइन को नहीं खरीद रहे हैं। बिटकॉइन तो नीचे है ना, ऊपर पेपर, तो पेपर खरीदते रहो, जितना मर्जी पेपर खरीदते रहो, जो असली माल है वो ब्लैक रॉक के पास है रहेगा। क्लियर हो गया? एक और हो गया। एक और चीज बताता हूँ, आपने देखा होगा कि काफी सारी न्यूज आई कि यूएस से में जैसी क्रैकडाउन हुआ तो सारा का सारा इकोसिस्टम और फंड्स हांगकांग और चाइना और अलग-अलग देशों में जा रहे थे। अमेरिका ये भी नहीं चाहता। अमेरिका चाहता है कि एक्सचेंजेस भी बंद हो, मतलब सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। तो सांप तो मार दिया, अब लाठी टूट रही है, तो लाठी जो टूट रही है उसको बचाने के लिए एक ईटीएफ लेके आते हैं, ताकि लोगों को एक ऑल्टरनेटिव देते हैं कि फंड्स को हांगकांग ना मूव करें, फंड्स को ब्लैक रॉक में मूव कर दें। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। और उसके बाद आप बिटकॉइन को कंट्रोल नहीं कर सकते, बिटकॉइन के नेटवर्क को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप एक चीज कर सकते हो, उसका पेपर फॉर्म बना दो। पेपर फॉर्म में जैसे ही आपने बिटकॉइन को बना दिया तो पेपर जितना मर्जी छाप सकते हो, कोई ब्लैक रॉक का जाके ऑडिट करेगा? Hello, come here, come here darling, तुम्हारे पास कितना बिटकॉइन है, तुमने इतना इतना ईटीएफ छाप रखा है, मैं आपका ऑडिट करना चाहता हूं। ब्लैक रॉक बोलेगा तुम मेरा ऑडिट करोगे? मैं 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर का फंड हूं, मेरा आज तक किसी के बाप में दम नहीं मेरा ऑडिट करने का। Who are you? कोई उसका ऑडिट नहीं करेगा, वो पेपर बीटीसी छापता रहेगा। ब्लैक रॉक ने अपने पेपर में बोला है कि अगर बिटकॉइन का फोर्क हुआ तो जिसको हम बोलेंगे वो चेन बिटकॉइन होगी हमारे लिए। हम सतोशी के रूल से नहीं चलेंगे, हम बिटकॉइन नेटवर्क में जो उसका जो व्हाइट पेपर है लॉन्गेस्ट चेन के रूल से नहीं चलेंगे, हम चलेंगे कि जो जिसको हम बोल देंगे कि ये चेन लॉन्गेस्ट चेन है या ये वाली चेन का जो कॉइन है वो बिटकॉइन है, हम उसको मानेंगे। तो कल को फ्यूचर में इमेजिन करिए कि जनता के पास हजारों बिटकॉइन है, मतलब करोड़ बिटकॉइन की मार्केट कैप चली गई 7 ट्रिलियन सपोज, या 5 ट्रिलियन चली गई, एक एग्जांपल, और उसमें ब्लैक रॉक के थ्रू 1-2 ट्रिलियन है सपोज, उस फंड की वैल्यू ब्लैक रॉक की 2-3 ट्रिलियन की है। अचानक बिटकॉइन का फोर्क हो गया। जब फोर्क हुआ तो जो लॉन्गेस्ट चेन है बाय रूल बाय कंसेंसस, जिसके ऊपर सबसे ज्यादा प्रूफ ऑफ वर्क है, उसको छोड़ के BlackRock ने बोला नहीं हम इस चेन को सपोर्ट करेंगे, तो जो ओरिजिनल चेन है उसको छोड़ के आप आ गए ऐसी चेन पे जो फोर्क्ड चेन है, जो रियल बिटकॉइन नहीं है। फिर और ये उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट में पहले ही लिख दिया है। Boss the game is so, मतलब मैं आपको बता नहीं सकता कि ये आई ओपनिंग गेम है। मतलब सो या एक्साइटमेंट भी है, फियर भी है, और लॉन्ग रन में फियर ज्यादा है, शॉर्ट रन में ओहो एक्साइटमेंट है, बट लॉन्ग रन में बहुत बड़ा फियर है। आपको क्या करना है, ये चैनल देखना है, अकल लगानी है। अब मुझसे क्या पूछ रहे हो क्या करना है, right? I am no one to tell you कि आपको क्या करना है।